कि अज़िए कि नमस्कार पहले दर्शकों नच्छत्र तक आपका अपना यूटूब चैनल मैं आपका जोतिश्मित्र आदित्य दुबेदी आज हम बात करने वाले हैं ब्रहस्पती महराज की दृष्टी के बारे में ब्रहस्पती की दृष्टी का क्या रिजल्ट होगा इसके पहले कुछ सामाने जानकारी ब्रहस्पती ग्रह से संबंधित आपको देंगे अगर आपकी कुंडली में कहीं भी लगन कुंडली आपको लेनी है लगन कुंडली को ही देखना है आपको अगर आपकी लगन कुंडली में कहीं भी ब्रहस्पती 9 नमबर या 12 नमबर की गिंती पर लिखा हो जिनकी खुंडली में ब्रहस्पती नो बारा और चार नंबर की गिंती पर होता है ऐसे लोगों की आर्थिक स्थिती अच्छी होती है धन से संबंधित जीवन में बिसेश परिशानिया नहीं आने पाती हैं क्योंकि ब्रहस्पती धन का ग्यान का संतान का और भौतिक सुख का क ग्यान का प्रकास होता है सही गलत की जान पहचान होती है लेकिन अगर ब्रहस्पती दस नंबर की गिंती में है नीच रासी में हो तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में कभी न कभी आर्थिक संकटों का शामना करना पड़ता है नीच भंग होना अलग चीज है उसके बारे में यह हा नहीं बात करेंगे वो उसके बारे में कारिकरम बनाया जा चुका है ब्रहसपती का केंद्रादिपति दोस्थ इसको भी बता देते है देखे अगर आपकी कुंडली में ब्रहसपती यह जो आपकी लगन कुंडली है इसमें यह पहला जो चतुर्भुज होता है यह पहला गेंगें। और 12 नंबर की गिंती लिखी हो तो बिरहस्पती को केंद्राधिपती दोस लग जाता है और ऐसे में बिरहस्पती आपको लगेगा कि बिरहस्पती अच्छा है लेकिन उसकी महादसा अच्छी नहीं जाती है केंद्राधिपती दोस होने के कारण अगर आपकी कुंडली में 9 या 12 नंबर की गिंती इस घर में हो या इस घर में हो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच में घर में 9 नंबर या 12 नंबर की गिंती हो या नामे घर में 9 नंबर 12 नंबर की गिंती हो और ब्रहस्पति इन चारों घरों में बैठा हो यानि यहां पर 9 नमबर की गिंती हो या 12 नमबर की गिंती 9 नमबर यहां हो या 12 नमबर लिखा हो और ब्रहस्पती इन घरों में हो तो ऐसे व्यक्ति को ब्रहस्पती का बड़ा ही अच्छा पल मिलता है यानि तब ब्रहसपती त्रिकोड का स्वामी होकर केंदर में हो जाता है अच्छा रिजल्ट देने लगता है ब्रहसपति अगर आठमे भाव का स्वामी हो तो अस्टमेस दोस लगता है यानि कि अगर आपकी कुंडली में यहां इस घर में आठमे घर में यह पहला घर है यही से गिनिया एक दो तीन चार पांच छे शाथ आठ अगर आपकी कुंडली में आठमे घर में नौ नंबर या बारा नंबर की गिंती लिखी होगी तो आपको कुंडली में देखना है ब्रहस्पती कहां बैठा है ब्रहस्पती जहां बैठा होगा उस चीज से संबंधित फल में कमी करेगा अम्मान लीजे यहां पर आपकी कुंडली में नौ नम्बल लिखा और ब्रहस्पती चोथे घर में है तो घर, गाड़ी, जमीन, परिबारिक, सुख और माता का भाव होता है इन सारे चीजों में कमी कराएगा परेशानी उत्पन करता है आठमे भाव का स्वामी जहां बैठता है हानी देता है तो नौ और बारा नमबर की गिनती आठमे घर में है तो ब्रहस्पती को अश्टमेस दोस लगता है उपाय के बारे में भी बात करेंगे पहले बात कर लेते हैं ब्रहस्पती की दृष्टी की ब्रहस्पती जहां बैठता है वहां से गिनेंगे पांच घर, वहां से गिनेंगे साथ और वहां से गिनेंगे नौ यानि पांच साथ नौ घरों को ब्रहस्पती महराज पूर्ण दृष्टी से देखते हैं बारी बारी से ये के घर में लेंगे और संचेप में ही यहां हम बात करेंगे और साधारत सोत्र से आपको समझाएंगे और आपको समझ में आ जाएगा अब मा लीजे किसी की कुंडली में ब्रहस्पती पहले घर में बैठे हुए है ये कुंडली का पहला घर होता है लगन कुंडली का पहला चतुरुभुस पहला घर अगर पहले घर में ब्रहसपती हैं तो कहां कहां देखेंगे पांच साथ नौ एक दो तीन चार पांच साथ नौ तो ब्रहस्पती को ऐसे गिल लेंगे जहां बैठे हैं वहां से पांच साथ नामे घर को अब ब्रहस्पती लगन में बैठकर पाचवे घर को देखे हैं अब यहां पर दृष्टी का एक विशेश नियम समझ लेजिए ब्रहस्पती जहां देखता है वहां पर व्रिध्धी करत इसकी जान लीजिये द्रिष्टी में खाद पानी है जैसे ब्रिच में खाद पानी पड़ता है तो वह ग्रो करता है ऐसे ब्रिहस्पती की द्रिष्टी में खाद पानी है जहां देखेगा ब्रिध्धी करेगा पहले घर में ब्रिहस्पती है तो पाचमे घर को देखेगा आर् पतनी के साथ रिस्टों में अच्छा करेगा अगर कोई व्यक्ति मांगलिक है बेवाहिक जीवन में दिक्कतें हैं मंगल के कारण या सूर्य के कारण लेकिन ब्रिहस्पती की दृष्टी है तो तनाओ रहेगा जगडा रहेगा लेकिन गुरु तलाक नहीं होने देता है माल लेजिए यहीं मंगल है मंगल के दृष्टी है मंगल तलाक देनवाल दिलवाना चाहता है गुरु की दृष्टी पड़ेगी तो तलाक नहीं हो पाएगा तो गुरु की दृष्टी साथमे भाव पर बैवाहिक जीवन के लिए अच्छा होता है ब्योसाएं में ब्रिष्टी करवाता है अगर साथमे भाव पर दृष्टी है अर्थात पहले घर में ब्रिष्टी है यहां ब्रिष्टी होगा तो भाग्य भाव को भी देखेगा यानि व्यक्ति के भाग्य को धर्म को भी ब्रिध्धी करेगा और अगर ब्रिष्टी यहां पर है भाग्य होने से ही अधिक लाव मिल पाता है बिना पूजा पाठ किये ऐसे ब्रहस्पती का अच्छा फल नहीं मिल पाता है अब अगर ब्रहस्पती दूसरे घर में है दूसरे घर में अगर आपका ब्रहस्पती है तो ब्रहस्पती कहां कहां देखेगा एक दो व्यक्ति जो है प्रत योगी जो होते हैं प्रत व्यक्ति के जो कमपटीटर्स होते हैं वो हाभी हो जाते हैं रोग रिन सत्रू की भी ब्रिध्धी ही करेगा ब्रहस्पति यानि कुछ ना कुछ रोग दे के चल सकता है कुछ न कुछ करजा बना के चलेगा जीवन में बहुत बार करजा लेना पड़ेगा और ऐसे व्यक्ति अपनी वाड़ी आधिके द्वारा लोगों को अपना सत्रों भी बना सकता है ब्रहस्पति की साथमी द्रिष्टी अस्टम भाव पर पड़ेगी आयू में ब्रिध्धी करेगा और यहां का ब्रहस्पति अगर दूसरे घर में हो और आठमे भाव को देखे तो एक चीज का लाह मिलता है ऐसे व्यक्ति का बुढ़ापा जो है अच्छा बीता है अगर चेत्र में ब्रहस्पति में मदद करेगी अब यहां पर दूसरे भाव में अगर ब्रहस्पति होता है तो निस्फल होने लगता है क्योंकि कारक ग्रह कारक भाव में बैठके ज्यादा अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाता है तो दूसरे भाव का ब्रहस्पति होना मैं अच् व्यक्ति की किस्मत उसके पती या पतनी के भाग्य से जादा चमकती है यानि वीवाह के बाद में भाग्योदे होता है ऐसा व्यक्ति लोगों के उपर अपने वाड़ी का प्रभाव बना ले जाता है अगर यहाँ पर ब्रहस्पती हो तो ऐसा व्यक्ति जगड़ा जंजट और कलाह से कलाह युक्त वातावरर नहीं पसंद करता है ऐसा व्यक्ति सांति पूर्ण माहौल पसंद करता है ऐसा व्यक्ति लोगों को समझाना जादा पसंद करता है ज्यान से और विचार से यहां का ब्रहस्पती होगा तो साथमे घर को देखेगा एक दो तीन चार पांट साथमे घर को देखकर के ब्रहस्पती फिर से पार्टनर ब्योसाय पत्नी और यात्रा आधि मामलों में लाभ देगा भाग्य भाव को देखेगा तो भाग्य और धर्म कर्म के ब्रद्धी करेग व्यक्ति को आध्यात्मी कुन्नती देगा और व्यक्ति को धार्मिक बनाएगा लाब भाव पर दृष्टी पड़ेगी ब्रहस्पति की यानि ऐसा व्यक्ति अपनी इच्छाओं की पूर्थी अवस्य कर लेगा यानि तीसरे भाव के ब्रहस्पति की तीनों दृष्टियां अ ब्यक्तिका केरियर बड़ा अच्छा जाता है यहां एक जी जौर हम बता दें अगर अगर ब्रहस्पती की दृष्टी पान साथ नौवे घर पर है लेकिन अगर जहां पर ब्रहस्पती की दृष्टी जा रही है वहां पर दस नंबर की गिंती हो और थार ब्रहस्पती नीच र को देखेगा और यहां से ठीक साथमे घर में दस नंबर की गिंती अगर लिखी हुई है तो अच्छा रिजल्ट नहीं देगा तो ब्रहस्पती अगर चोथे घर में है तो एक दो तीन चार पांच अस्टम भाव को देखेगा आयू बढ़ाएगा बुढ़ापा सुखी करेगा और मृत्यू समय अधिकस्ट नहीं होने देगा यहां एक चीद जान लेजिए अगर आठमे भाव में कुंडली का यह आठमा भाव है एक दो तीन चार पांच छे शाता आठमे भाव में जितने पाप ग्रह या अशुभ ग्रह हों पाप मतलब यह ऐसा नहीं होता है सास्त्र को थोड़ा मृत्यू के समय कस्ट अधिक होता है तो ब्रहस्पती चोथे घर में होगा तो आयू बुढ़ापा और मृत्यू अच्छी बनाएगा यस दिलाएगा प्रशिद्धी दिलाएगा रोजगार दिलाएगा कर्म ऐसा व्यक्ति अच्छा करेगा जिससे उसकी कीर्ट बढ़ेगी और बरहमे भाव पर भी ब्रहस्पती की दृष्टी जाएगी नामी दृष्टी ऐसे में व्यक्ति के अंदर दान सीलता बढ़ेगा व्यक्ति दानी बनेगा धार्मिक और मांगलिक कारियों में ऐसे व्यक्ति का पैसा खर्चा होता रहता और कभी-कभी ऐसे व् पड़ सकता है और ऐसा व्यक्ति कभी न कभी अपने सेनकच में देवी देवताओं की भी तस्वीर रख सकता है जो कि सुभ नहीं है अब पाचवे भाव में ब्रहस्पती महराज है तो क्या रिजल्ट देंगे पाचवे भाव में क्या देंगे ये बीडियो बना है हम आज सिर सती लाव भाव को देखेंगे अच्छी द्रिष्टी है लाव की पूर्ती करेंगे रुके हुए कारियों को अनिस्तारण करेंगे और लगन को देख करके आयू आरोग सुख और सौभाग्य में ब्रिध्धी करेंगे जहां द्रिष्टी जाएगी क्या-क्या ब्रिध्धी हो मतलब छाठमे का ब्रहस्पती अच्छा नहीं है। अगर गुरु महराज सात्वे घर में हैं तो इनकी द्रिष्टी लाव और इच्छा भाव पर पड़ेगी एक दो तीन चार पांच यहां की द्रिष्टी अच्छी मानी जाएगी लाव इच्छा के पूर्ती नौकर चाकरादिका सुख देंगे आयु आरोग और सुख सोभाग में बृद्धी करेंगे प्रभाव आपका अधिक बनाएंगे यात्रा करेंगे पतनी का भाग्य बढ़ाएंगे और भाईयों से सुख दिलाएंगे आठमे घर में अगर ब्रिहस्पती हो तो इनकी द्रिष्टी बरह में घर पर जाएगी एक दो तीन चार पांच बरह में घ पर ब्रहस्पति की दृष्टी जाने से ऐसे व्यक्ति के खर्च का योग बढ़ जाएगा ऐसा व्यक्ति दानसील होगा वे करने वाला होगा और ऐसे व्यक्ति को सेयनकच में देवी देवताओं की तस्वीर नहीं रखनी चाहिए दोसरे भाव को देखेगा कुटम्ब धन वा वारी मधूर होगी ऐसा व्यक्ति अपने वारी के ओज से लोगों को खींच सकता है अपनी तरह और ऐसा व्यक्ति जो बोलता है अक्सर बातें सच हो जाती है और नामी दृष्टी ब्रहस्पति की अगर ब्रहस्पति आठवे घर में है तो नामी दृष्टी इनकी लगन पर जाएगी आयू आरों ब्रहस्पति का भाग्या और भाईयों का सुख इसकी ब्रहस्पति का भाग्या बड़ा मजबूत होता है पुत्र सुख के प्रहस्च अवस्य होती है दसम भाव में गृरू महराज हों तो काफी अच्छा रिजठ देते हैं यस जोजगार के साथ साथ ऐसे व्यक्ति को धन का उत्तम योग बनता है ऐसा व्यक्ति अवस्य ही बैंक बैलेंस बनाता है यह फड़ी वगेरा यह लाइसी यह कुछ ना कुछ धन जब भी ब्रहस्पती की दृष्टी दूसरे भाव पर होगी तो ऐसे व्यक्ति के पास में जीवन में कभी न कभी बहुत ही परियाप्त पैसा एक बार अवस्य आता है और वह उसे बचा ले जाता है ब्रहस्पती की दृष्टी चतुर्थ भाव पर पड़ेगी घर गाड़ी जमीन परिवारिक सुख देगा और यहां पर बैठे विए ब्रहस्पती की दृष्टी रोग रि भाव में होगा तो यहां से 1,2,3,4,5 तीसरे घर को देखेगा ब्यट्टी सौम्य सुभाव का होगा ब्यट्टी जगडा जंजावाट से दूर रहने माला होगा संतान का सुख ब्यट्टी को मिलेगा और पतनी और पार्टनर्शिप में काम करना अच्छा होगा ब्योसाय क अगर ब्रहस्पती बरहमे घर में हैं तो ब्रहस्पती बरहमे घर में अच्छा नहीं माने जाते हैं अगर धन भाव का स्वामी कमजोर हो ब्रहस्पती यह जो दूसरा भाव है आपकी कुंडली में यह कमजोर हो जाए और ब्रहस्पती 10 नंबर की गिंती पर लिखे हो या ब बरहमे का ब्रहस्पती अच्छा नहीं है अगर दस नंबर की गिंती में कहीं भी कुंडली में लिखा है तो अच्छा नहीं है बरहमे के ब्रहस्पती होने से व्यक्तिको अधिक उम्र में घर और गाड़ी का सुख मिल सकता है एक दो तीन चार पाँच अगर ब्रहस्पती यहा चाटमे भाव को देखने से ऐसा वेक्ति लोगों से सत्रुता करना नहीं पसंद करता है बलकि समझाओता कर लेता है और ब्रहस्पति की नवी द्रिष्टी आयू बुढ़ापा अच्छा निकलता है तो ये तो सामान ने फलादेश था अन्य कुंडलियों में अन्य योग भी देखने होते हैं जब तब हम पूरा रिजल्ट निकाल पाते हैं यहां पर सिर्फ द्रिष्टी का फल बताया गया है ध्यान देना चाहिए तो कालिकरम को लाइक करना है शेयर करना है और सब्सक्राइब कर देना है आज के लिए इतना ही जै स्रीकिष्णा जै शिदिराद है